जैसरी राम जैसरी राम स्वागत है आप सबका मेरे इस नए वीडियो में फाइनली अथाक प्रियोगर बर्षों की कड़ी मेनत के बाद 22 जन्वरी को हो रहा है अयोधिया में बवी राम मंदिर मात्सव अभी मैं खड़ा हूँ अयोधिया के इस एरपोर्ट पर जिसका पूरा नाम है मारेशी वालमी की इंटरनेशनल एरपोर्ट तकरीबन 822 एकर में बने इस एरपोर्ट के अराइवल एरिया में आपको नजर आएंगे रामहन काल के महत्वपूर्ण इवेंट्स की पेंटिंग जिसे के ये पेंटिंग दर्शादी है प्रभु स्री राम जब 14 साल वनवास पूरा करके अयोधिया में लोट कर आये आप आना चाहते हैं यहाँ पर तो आप मुंबई लखनो दिली कुलकता से डायरक्ट भाय एर आ सकते हैं तकरीबन भारत के सभी मुख्य एरपोर्टों से इसे जोड़ा गया है अभी मैं खड़ा हूँ उस कुझ पर जहां पर बनाये गए है 108 हवन कुझ अद्बूत है यह द्रशिय इस खुबसूरत द्रशिय को देखके मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं अभी उस यूगी में पहुँच चुका हूँ जिस यूगी में प्रभु श्री राम का जन्म मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा मुझे इंतजार रहेगा आपकी कॉमेंट्स का यह वंदे मातम ट्रेंच जो अभी गुजर रही है और यह शायद अभी गौरफपूर के लिए जा रही है गौरफपूर से इसकी दूरी है 155 किलोमीटर की यह अयोद्या का र जर्यदा संग्राम की है ये कथा सनातन धर्म के उत्थान की ये काथा है राम मंदिर के निर्मान की जज़ेश्टी राम मंदिर के निर्मान की आज के वीडियो में बस इतना ही जल्द ही मिलेंगे किसी नए प्लेश पे नए वीडियो के साथ उमेद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करें शेर करें और नए हो हमारी चैनल पे तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर करें है